नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Gold USD की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन के सामने Gold USD का चार्ट है जिसमें मैंने पाँच मिनट के टाइम फ्रेम को लगाया हुआ है और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में रही और पिछले पूरे हफ्ते हमने जिस तरीके का एक ट्रेडिंग सिनेरियो देखा है उसे देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में, आने वाले सेशन में वो कौन से प्राइस लेवल हैं जो सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम करेंगे और उन्हें देखते हुए हमारा आगे का क्या व्यू है, क्या हमें बाइंग करनी चाहिए, सेलिंग करनी चाहिए या थोड़ा सा वेट करना चाहिए किसी भी ट्रेड में एंटर करने से पहले। तो आइए शुरू करते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे Gold USD का चार्ट। दोस्तों, पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे अगर हम देखें तो लास्ट ट्रेडिंग सेशन जिस तरीके का रहा था कि मार्केट में एक जो करेक्शन का फेज़ था वो कंटिन्यू रहा था काफ़ी टाइम के लिए, प्राइसेस काफ़ी नीचे आए और इवनिंग सेशन के जस्ट बाद में मार्केट में एक रिकवरी आनी शुरू हो गई और प्राइसेस अपने उस रेजिस्टेंस के पास आ गए जो इंट्राडे का इसका एक रेजिस्टेंस लेवल था। वहाँ से मार्केट ने काफ़ी ज़्यादा एक कंसोलिडेशन दिखाते हुए अपने आप को एंड किया और जो प्राइसेस थे वो एक रिकवरी के साथ क्लोज हुए हैं। मतलब एक जो करेक्शन थी वो कंटिन्यू रही, उस करेक्शन के बाद एक रिकवरी फेज जो आया, इस तरीके का एक ट्रेंड रहा। तो इसमें ये चीज़ ज़रूर है कि थोड़ा सा सपोर्ट मिला है मार्केट को इंट्राडे में, ठीक है। थोड़ा सा और आगे चलते हैं। हर टाइम फ्रेम पे एक अलग सिनेरियो हमें देखने को मिलता है कई बार, और उसमें कभी-कभी ऐसा होता है कि मार्केट बिल्कुल ही कम्प्लीटली पॉजिटिव एक साइन दिखा रहा होता है चार्ट्स पे, कभी ऐसा होता है बिल्कुल निगेटिव साइन दिखा रहा होता है, और कभी-कभी बिल्कुल मिक्स्ड बिहेवियर होता है। मार्केट में ऊपर जाना है, नीचे जाना है, कुछ बहुत सारे टाइम फ्रेम पे बाइंग दिखा रहा होता है, बहुत पे सेलिंग दिखा रहा होता है, तो कुछ बहुत ज़्यादा क्लियर नहीं होता। खैर, ये चीज़ मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि अभी हम पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे हम डिस्कस कर रहे हैं। देखते हैं अभी आगे और चल के कि किस तरीके का ट्रेंड हमें देखने को मिलता है। थोड़ा सा आगे चलते हैं एक बार पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि क्या व्यू हमारा है। यहाँ पर मार्केट में एक सेलिंग, बाइंग, फिर करेक्शन के बाद मार्केट में एक अच्छी बाइंग आई, प्राइसेस ऊपर कंसोलिडेट हुए, यहाँ से मार्केट ने एक सेलिंग दिखाई, सपोर्ट बेस इसका बिल्कुल वही प्राइस रहा 1732 के आसपास, और यहाँ से मार्केट ने एक रिकवरी दिखा के इस तरीके से एक क्लोजिंग करी है। सिर्फ एक ही चीज़ यहाँ पर है कि मार्केट को एक सपोर्ट मिला है, ठीक है। आ, और क्या इम्पोर्टेंट चीज़ है उसे तो हम डिस्कस करेंगे ही। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जिस तरीके से किसी भी अप ट्रेंड या डाउन ट्रेंड के बाद मार्केट एक कंसोलिडेशन फेज़ को दिखाता है, तो दोस्तों यहाँ पर दो तरह की चीज़ें हमें समझ में आ रही हैं। पहला कि इसे सपोर्ट मिला हुआ है, दूसरा मार्केट ने कंसोलिडेशन के बाद एक करेक्शन को स्टार्ट किया है, जिसमें, जिसके बाद इसे एक सपोर्ट मिला और मार्केट जो है वो जहाँ पर एंड हुआ है वो बिल्कुल बीच में है इस कंसोलिडेशन के और इस सपोर्ट लेवल के बीच में बिल्कुल मार्केट अभी ट्रेड कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर एक हम देख रहे हैं कि कोई अप ट्रेंड या डाउन ट्रेंड नहीं कह सकते इसे, मार्केट एक साइडवेज ट्रेंड को लेकर आगे की तरफ कंटिन्यू कर रहा है। थोड़ा सा आगे चलते हैं हम आवरली चार्ट्स पे, वहाँ देखते हैं कि किस तरीके का ट्रेंड हमें नज़र आ रहा है। मार्केट में एक सेलिंग, प्राइसेस नीचे की तरफ, यहाँ से सपोर्ट मिला, प्राइसेस ऊपर, कंटिन्यूसली एक अप ट्रेंड लगा रहा और वहाँ पर मार्केट ऊपर जाने के बाद थोड़ा सा करेक्ट होके अभी हमें नज़र आ रहे हैं, जिसमें ये सपोर्ट बेस मार्केट ने क्रिएट किया है। आगे किस तरीके के चांसेस रह सकते हैं, एक चीज़ ज़रूर है कि एक एक बड़े टाइम फ्रेम पे थोड़े से मार्केट को एक अच्छा सपोर्ट मिला हुआ है यहाँ पर, जिसमें मार्केट ने रिकवरी जैसी दिखाई है, उसमें ये एक अभी करंटली एक सपोर्ट लिया हुआ है मार्केट ने। इसके नीचे मार्केट में ये आ, समझा जा सकता है कि मार्केट में करेक्शन जो है वो थोड़ा सा स्पीड से आ सकती है। और आगे चलते हैं, देखते हैं किस तरीके का व्यू हमें नज़र आ रहा है। वहाँ पर चार घंटे के टाइम फ्रेम पे देखिए, चार घंटे का टाइम फ्रेम जो होता है वहाँ से हमें थोड़ा सा आगे का आउटलुक समझ में आने लगता है कि मार्केट किस तरी-, तरीके से अपने आप को एक्सटेंड कर सकता है, प्राइसेस आगे की तरफ मूव कर रहे हैं या रुके हुए हैं या फिर एक डाउन ट्रेंड में है। यहाँ पर हम देखें मार्केट में करेक्शन, रिकवरी के बाद फिर करेक्शन को कंटिन्यू रखा और उसके बाद ये एक स्ट्रॉन्ग साइडवेज ट्रेंड जो था वो कंटिन्यू रहा। मार्केट ने एक डिप लेने की कोशिश करी जहाँ पर इसे एक बहुत मेजर सपोर्ट मिला। इस ट्रेंड लाइन को जो हम देख रहे हैं ये उसी का एक पार्ट है, उस ट्रेंड लाइन का जो पहले से एक सपोर्ट की ट्रेंड लाइन बनती हुई आ रही है। यहाँ पर मार्केट ने एक रिकवरी दिखाई, प्राइसेस ऊपर की तरफ, और वहाँ पर ऊपर से थोड़ा सा मार्केट करेक्ट होने की कोशिश कर रहा है। इसमें एक इस तरीके का ट्रेंड है, देखिए तेज़ी जो है वो कोई बहुत स्पीड से अभी नहीं आ रही है। एक चीज़ ऐसी लग रही है यहाँ पर देखकर कि मार्केट अभी कंसोलिडेशन को एक टाइम दे सकता है। उसमें ऊपर भी एक रेजिस्टेंस है, नीचे सपोर्ट है, कौन-कौन से वो लेवल्स हैं उन पर थोड़ा सा हम अभी ध्यान रखेंगे। तो देखते हैं आगे के लेवल्स किस तरीके के रह सकते हैं। ये जो एक रेंज थी ये मार्केट ने क्रिएट की थी करीब पंद्रह दिन की मार्केट में, उसके बाद एक करेक्शन आई और लगभग पंद्रह दिन ही इस अप ट्रेंड को अभी हो चुके हैं। ठीक है, तो कोई भी ऐसी उम्मीद करना कि मार्केट में ये अप ट्रेंड जो है वो कंटिन्यू रहेगा अभी, वो थोड़ा सा अब मुश्किल होता जा रहा है। उसके रीज़न मैं आपको अभी आपको बताऊंगा। थोड़ा सा और आगे चलते हैं।
डेली चार्ट्स पे यहाँ हम देख रहे हैं कि मार्केट में एक स्ट्रॉन्ग बुल रन, प्राइसेस ऊपर, वहाँ पर एक साइडवेज ट्रेंड। ये देखिए यहाँ पर भी ये जो ट्रेंड था कुछ इस तरीके का रहा। मार्केट ने एक यहाँ पर ब्रेकडाउन दिखाया, प्राइसेस नीचे की तरफ होल्ड करने शुरू हो गए, यहाँ पर फिर नीचे, और ये रिकवरी इस ट्रेंड लाइन को कनेक्ट करा इन दोनों पॉइंट के थ्रू और इसे आगे एक्सटेंड किया। ये ट्रेंड लाइन तो हमारी एक ओवरऑल एक आउटलुक हमारा डिसाइड करेगी कि गोल्ड के प्राइसेस में एक स्ट्रेंथ जो है वो कितनी समझी जा रही है। इस ट्रेंड लाइन के ऊपर आने का मतलब ही ये रहेगा कि गोल्ड जो है वो सुपर स्ट्रॉन्ग बन चुका है और अब प्राइसेस बहुत ऊपर की तरफ जा सकते हैं। कोई भी तेज़ी इस ट्रेंड लाइन को अगर ब्रेक करके आ, अपने प्राइसेस को होल्ड कर देती है, देखिए ये हम देख रहे हैं डेली चार्ट्स पे, तो उसकी क्लोजिंग मैटर करेगी। इस ट्रेंड लाइन के ऊपर मार्केट का क्लोज होना वो एक एक बहुत मेजर स्ट्रेंथ का साइन रहेगा। यहाँ से मार्केट में करेक्शन आई, प्राइसेस नीचे और नीचे, यहाँ सपोर्ट और यहाँ से थोड़ी सी रिकवरी दिखाता हुआ मार्केट अभी ट्रेड कर रहा है वन सेवन फोर सिक्स पे। तो थोड़ा सा और आगे चलते हैं एक बार। वीकली चार्ट्स पे हम इसलिए जा रहे हैं क्योंकि हमें इस ट्रेंड लाइन का देखना है कि ये जो ट्रेंड लाइन है ये किन पॉइंट्स को कनेक्ट कर रही है। देखिए हमने इसे तो समझ लिया था डेली चार्ट्स पे, वीकली चार्ट्स पे सपोर्ट मिला है। ये दो पॉइंट्स को कनेक्ट करके मार्केट ने यहाँ पर एक सपोर्ट लिया है। इस तरीके से मार्केट ने एक रिकवरी या स्ट्रेंथ दिखाने की कोशिश करी है। दोस्तों यहाँ पर मैं अपना एक आउटलुक देता हूँ जो मुझे अभी समझ में आ रहा है चार्ट्स को देखते हुए, जो मैंने जितना भी मुझे थोड़ा पता है। मार्केट में इस तरीके की एक स्ट्रेंथ को, स्ट्रेंथ नहीं कहूँगा मैं, इसे एक सपोर्ट कहूँगा, सपोर्ट मेजर है, पर इसका बना रहना वो थोड़ा सा मुश्किल मुझे ज़रूर लग रहा है। एक स्ट्रेंथ जो है वो ऊपर में आ सकती है, ऊपर में इसका रेजिस्टेंस है जिन जिन लेवल्स के बाद देखिए 1770 से लेकर 1795 तक ये 25 डॉलर की एक रेंज है जहां पर इसे एक बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस फेस करने को मिल रहा है। तो एक ऐसा नहीं है कि मैं ये कह रहा हूं कि अपसाइड ख़त्म हो गई है, स्ट्रेंथ ज़रूर ऐसी रह सकती है कि अभी थोड़ी सी और कंटिन्यू रहेगी, प्राइसेस और थोड़ा सा ऊपर के लिए मूव कर सकते हैं, क्योंकि अभी इंट्राडे में एक साइडवेज ट्रेंड दिखाया जो भी हमने पीछे डिस्कस किया था, पर उस स्ट्रेंथ का बने रहने के चांसेस भी अभी बने हुए हैं। ऐसा नहीं है कि इस हाई को मार्केट ब्रेक नहीं करेगा। देखिए मैं इस हाई की बात कर रहा हूँ जहाँ पर ये तीन पॉइंट्स हम समझ सकते हैं, तीन या चार पॉइंट जो भी हैं, ये एक वर्टिकल लाइन अगर मैं यहाँ ड्रॉ करूँगा तो ये यहाँ पर टच कर रहे हैं लगभग। इनका ब्रेक होना वो पॉसिबल है, उसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। देखिए ये थोड़ा मैं एक बार डेली चार्ट्स पे और चलूँ तो और थोड़ा यहाँ पर हम देख रहे हैं, इस रेंज को मार्केट ब्रेक कर सकता है यहाँ पर इस लाइन को, ठीक है। इस लाइन के ऊपर अगर मार्केट आता है, उसके बाद सस्टेन करता है उसके ऊपर, वो चीज़ देखी जाएगी। डेली क्लोजिंग भी हो सकता है इसके ऊपर हो जाए, पर उसके ऊपर सस्टेन करना वो सबसे ज़्यादा मैटर करेगा। सस्टेन करता है तो फिर और थोड़ी ऊपर की हम उम्मीद कर सकते हैं, पर रेजिस्टेंस जो है, रेजिस्टेंस की जो रेंज है वो 1770 से 1795 के बीच में। ये थोड़ा ये उनके लिए आउटलुक है जो पोजिशनल ट्रेडर हैं, जो कई दिनों के लिए होल्ड करने का सोचते हैं कि कम से कम उनका टाइम फ्रेम जो है वो 15 दिन के आसपास का एटलीस्ट होना चाहिए, क्योंकि दो हफ्ते का मैं ये समझ के चल रहा हूँ कि दो हफ्ते के अंदर अंदर इस रेंज को मार्केट एक बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस मान के कंटिन्यू करेगा और जो ट्रेंड है आगे का वो इस रेंज में बना रह सकता है, ठीक है। और इस रेंज में कुछ दिनों तक चलने के बाद मार्केट फिर से एक डिप लेने की कोशिश करेगा। देखिए ये जो सपोर्ट लिया है ना, ये यहाँ से मार्केट अगर और भी ज़्यादा ऊपर तक आ चुका होता तो इस सपोर्ट को मैं और ज़्यादा स्ट्रांगली समझता चार्ट्स पे कि सपोर्ट जो है वो इतना स्ट्रांग है कि मार्केट वहाँ से एकदम से रिकवरी दिखा गया और ऊपर चला गया। देखिए सपोर्ट मिला है वीकली चार्ट्स पे, यहाँ पर ये कोई बहुत मेजर अपसाइड नहीं दिखाई है इसने, हम वीकली चार्ट्स की बात कर रहे हैं, आप ध्यान रखिए। यहाँ से लेकर यहाँ तक आने में करीब करीब 400 डॉलर मार्केट ने अपनी करेक्शन दिखाई है और वहाँ से अपने लोएस्ट पॉइंट से अभी इसने ये 100 पॉइंट्स की भी एक रिकवरी नहीं दिखाई है। तो ये एक चीज़ है कि मार्केट अभी अपने आप को लोअर एंड पे कंसोलिडेट कर रहा है और इसमें बहुत ईजी है इस चीज़ को समझना कि ये एक सपोर्ट मिला था मार्केट को, इसे अगर हम एक्सटेंड कर देते हैं तो यहाँ पर अब इसका रेजिस्टेंस भी देखने को मिलेगा। और सिर्फ यही नहीं है, और भी कई फैक्टर्स हैं जो ये इस चीज़ को इंडिकेट कर रहे हैं कि मार्केट में ये रेजिस्टेंस रेंज बनी रहेगी, ठीक है। वापस चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे, थोड़ा सा हम अब उन लेवल्स को डिस्कस करेंगे जो अब आने वाले टाइम में इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ ज़रूर है कि मार्केट ने एक स्ट्रेंथ, एक स्ट्रेंथ दिखाई और उसके बाद इस रेंज को मार्केट अभी कंटिन्यू कर रहा है। यहाँ पर सबसे पहले 1762 इस प्राइस के ऊपर मार्केट का होल्ड करना, देखिए ब्रेक होना हो सकता है कि एक बार पॉसिबल है कि शायद मार्केट ब्रेक कर दे, क्योंकि 1759 जो था वो मंथली हाई था, मतलब लास्ट मंथ मंथली हाई था, उसे ब्रेक करके मार्केट 62 का एक रेजिस्टेंस लेवल है, उसके ऊपर भी अगर मार्केट अपने आप को सस्टेन करने की कोशिश करता है तो थोड़ी सी स्ट्रेंथ जो है वो और बनी रह सकती है, जिसमें इसके बाद इसे जो रेजिस्टेंस मिलेगा वो वन वैसे तो 70 से शुरू हो जाएगा, पर जो एग्जैक्ट लेवल्स हैं वो 1778 पर है इसके बाद, और उसके बाद तो बीच में कई सारे लेवल्स हैं, और 1795 के ऊपर क्लोजिंग होने का मतलब गोल्ड में सुपर तेज़ी आ जाएगी और प्राइसेस ऊपर की तरफ जाने लग जाएंगे। ये लेवल्स मैंने आपको ऊपर के लिए बताए, इसमें सिर्फ आपको एक ही लेवल का अभी ध्यान रखना है, 1762 के ऊपर अगर मार्केट सस्टेन करता है, आप ध्यान रखिए अगर इसके ऊपर सस्टेन करता है, मतलब, अ, रुका हुआ है करीब 4-5 घंटे अपना होल्डिंग पीरियड दिखा रहा है, तो मार्केट में हो सकता है कि एक स्ट्रेंथ जो है वो आनी शुरू हो जाए। एक प्राइस है नीचे में जो मुझे बहुत ज़्यादा पॉसिबल लग रहा है कि वो टच ज़रूर होगा। वैसे तो 1725 है कि, अ, उसका टच होना बहुत ईजी लग रहा है, अभी 46 पे ट्रेड कर रहा है, नीचे में मैं 25 डॉलर के आसपास तक का एक लेवल एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, जो, अ, मार्केट चाहे ऊपर जाए चाहे नीचे जाए इस लेवल को शायद टच करेगा ही करेगा। कुछ रीजंस हैं उसके, ठीक है। यहाँ पर 1725 को भी अगर टच कर देता है तो उसके बाद एक प्राइस है 1718, ठीक है। इस प्राइस को अगर मार्केट डाउन साइड में ब्रेक कर देता है तो वो साथ ही साथ इंट्राडे के लिए और थोड़ा सा, अ, दो तीन दिन की होल्डिंग के लिए मार्केट एक, अ, डाउन साइड ट्रेंड के लिए एक प्रेशर बिल्डअप करेगा चार्ट्स पे और प्राइसेस नीचे की तरफ जाने की कोशिश कर सकते हैं। ऐसा मैं नहीं कह रहा अभी कि मार्केट फ्रेश लो लगा देगा, पर प्राइसेस यहाँ पर एक सेलिंग प्रेशर फील करेंगे ये इस लाइन से, और 1690 या 1700 यहाँ तक के लेवल्स हमें देखने को मिल सकते हैं। फ्रेश लो लगना इसलिए मुश्किल है क्योंकि अभी मार्केट ने एक कंसोलिडेशन फेज को कंटिन्यू करने के थोड़े स्ट्रॉन्ग इंडिकेशन दिए हुए हैं। वो कब तक कंटिन्यू रहेगा वो कहना अभी थोड़ा सा मुश्किल है। अभी मार्केट में अगर ये डाउन साइड आती है इस तरीके की तो मार्केट, ऊपर में जो रेजिस्टेंस फेस कर रहा है और नीचे में जो सपोर्ट लिया है उसमें किस तरीके का एक सिनेरियो बनाएगा, क्योंकि साथ ही साथ हमें ये भी देखना होगा कि सिल्वर में किस तरीके का एक ट्रेंड चल रहा है। अगर बहुत ही बड़ी करेक्शन हमें सिल्वर में नज़र आती रही तो ज़रूर ये चीज़ समझी जाएगी कि प्राइसेस इसे भी ब्रेक कर देंगे, और इसका ब्रेक करने का मतलब है कि Gold USD में भी एक मेजर डाउनसाइड के लिए गोल्ड अपने आप को प्रिपेयर कर चुका है। ठीक है, वीकली क्लोजिंग ज़रूर मैटर करेगी यहाँ पर, उसका रीज़न रहेगा। वीकली क्लोजिंग इसलिए मैटर करेगी क्योंकि इस ट्रेंड लाइन में, इस ट्रेंड लाइन के नीचे कोई भी क्लोजिंग होना वो और ज़्यादा डाउन साइड को इंडिकेट करेगी। हो सकता है कि 1500 तक के लेवल्स हमें चार्ट्स पे देखने को मिल जाएं। तो इस तरीके का एक सिनेरियो अभी बनता हुआ नज़र आ रहा है। लाइटली ना ना लें ना किसी अप ट्रेंड को या, या फिर डाउन ट्रेंड को, स्टॉप लॉस स्ट्रिक्टली मेंटेन करके चलें। अभी मैं एक लाइन में आपको बता देता हूँ कि मेरा क्या आउटलुक है। मार्केट अगर ऊपर जाता है, रेजिस्टेंस फेस करेगा, वहाँ पर सेलिंग का एक कॉल ज़रूर बनती है। इस तरीके का एक सिनेरियो नज़र आ रहा है। तो ये था मेरा Gold USD पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहें मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।